और आज की इस एपिसोड में टाटा पावर स्टॉक को डिस्कस करेंगे। टाटा पावर में बजट रिलेटेड कुछ बड़े रिएक्शन नहीं दिखे और टेक्निकली इस समय ट्रेंड वीक है और मुझे लगता है कि थोड़ा इस समय कॉशन टाटा पावर में बरतने चाहिए। आखिर ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं वो चार्ट पे आपको दिखाऊंगा। इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन करें। वीडियो पसंद आए तो दोस्तों में जरूर शेयर करेंगे। पहला जो एक बड़ा इवेंट है वो इस स्टॉक का क्वार्टरली नंबर्स है और क्वार्टरली नंबर्स से पहले जो भी खबर दिख रही है वो खबर सभी इम्पैक्ट जो है पॉजिटिवली होते नहीं दिख रहा है। और इस समय इस स्टॉक के टेक्निकल ट्रेंड या फिर डिलीवरी देखें तो बेटर है। टेक्निकल ट्रेंड थोड़ा पास्ट 3 मंथ से वीक है। आज का वॉल्यूम नॉमिनल रहा, लेकिन टेक्निकली हमने क्या कहा कि इस समय इस स्टॉक में एक सपोर्ट रहा था जिस सपोर्ट से कंटिन्यूअस रिवर्स करते दिख रहा था, लेकिन ये सपोर्ट ब्रेकडाउन हुआ, रिवर्स करा, अगेन ब्रेकडाउन हुआ, यानी प्रोबेबिलिटी दो सपोर्ट नीचे की तरफ 380 320 दिख रहा है और हायर चांसेस है कि ये दोनों ही लेवल्स को टच करे। ऊपर के ट्रेंड के लिए मिनिमम इस स्टॉक में 442 के लेवल को ब्रेकआउट जब तक नहीं करता है मुझे लगता है बिल्कुल इग्नोर करें, नहीं तो आप शॉर्ट टू मीडियम टर्म के लिए फंस सकते हैं, क्योंकि ये एक बड़ा ट्रेंड रहा है। लोअर प्राइस से यहाँ देखेंगे, अगर मैं लोअर प्राइस से इस स्टॉक के ट्रेंड को दिखाऊं तो यहाँ से स्टॉक ने लगभग 100% का रिटर्न दिया है और इस रिटर्न के बाद थोड़े बहुत करेक्शन, थोड़े बहुत रिजेक्शन जरूरी है कि इस रेंज में ये स्टॉक आते दिख सकता है।